हे गाइस, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to our YouTube channel. Friends, मैं हूं हिना और आप देख रहे हैं HKI Kitchen. तो आज आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ chicken curry की रेसिपी, जो कि सिंपल तरीके से हम बनाएंगे village style में। जो skin wali chicken आती है ना, वो chicken मैं शेयर करने जा रही हूँ आप लोगों के साथ। तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है, तो इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। वीडियो को लाइक ज़रूर करना है। चैनल पर नया है, पहली बार मेरा वीडियो वॉच करते तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक कढ़ाई मैंने गैस के ऊपर रख दिया है, इसमें एक कप के करीब ऑयल मैंने डाला है। ऑयल जैसे गर्म होता है फ्लेम को लो कर देंगे और chicken को वॉश करके सबसे पहले अच्छे से ड्राई कर लेना है और उसके बाद chicken को मैं फ्राई कर लूँगी ऑयल में। देखिए इस तरीके से फ्राई करना है लो टू मीडियम फ्लेम पर। पाँच से दस मिनट तक हम इसे इसे ऐसे ही कुक होने के लिए छोड़ देंगे। बीच बीच में स्पून से चलाते रहेंगे क्योंकि skin wali chicken है तो इसे इस तरीके से बनाया जाता है, ऑयल में फ्राई किया जाता है तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इसमें। अब कुछ ड्राई मसाले ऐड कर देंगे पंद्रह मिनट बाद, जैसे कि मैंने यहाँ पर लिया है। सबसे पहले मतलब कि अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर देंगे, दो टेबल स्पून भर के मैंने ऐड कर दिया है। थोड़ा सा नमक ऐड कर देंगे, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड करना है। उसके बाद हम ड्राई मसाले ऐड कर देंगे। अब यहाँ पे हम कोकोनट करी बना रहे हैं क्योंकि village style जो आ, करी बनती है ना, तो उसमें कोकोनट का इस्तेमाल किया जाता है। सबसे पहले अदरक लहसुन और नमक के साथ इसे भून लेंगे देखिए, और पाँच मिनट तक फिर से पकाएंगे। तो ये जो हम फ्राई करते हैं ना ऑयल में chicken, उसी में पूरी तरीके से कुक हो जाती है, मतलब सेवेंटी परसेंट तो इसी में कुक हो जाएगी। तो देखिए इस तरीके से मैं फ्राई कर लूँगी। अब दस मिनट में कंप्लीट हो चुके हैं फ्रेंड्स। इसे फ्राई करने के बाद मैं इसमें ऐड कर दूँगी कोकोनट, जो कि कोकोनट होता है ना सूखा, मैं यहाँ पे कोकोनट इस्तेमाल कर रही हूँ। आप चाहे तो जो गीला नारियल आता है वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आधा लेना है और इसमें थोड़ा सा मैंने फ्रेश हरे धनिया के जो पत्ते आते हैं ना, उसको वॉश करके ग्राइंड कर लिया था। थोड़ा सा रोस्ट भी कर सकते हो आप अगर ड्राई ले रहे हो तो। और ग्राइंड करके इस तरीके से पेस्ट बन जाती है। कुछ ड्राई मसाला ऐड कर देंगे, जैसे कि लाल मिर्च पाउडर, ये कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर है, ये ज़्यादा स्पाइसी नहीं होती है। दो टेबल स्पून मैंने ऐड कर दिया है। उसी के साथ यहाँ पर मैं ऐड कर रही हूँ chicken मसाला, जो कि मार्केट में इजीली अवेलेबल है, कोई भी किराना शॉप में मिल जाएगा आप लोगों को। दो टेबल स्पून भर के chicken मसाला मैंने ऐड कर दिया है। उसी के साथ यहाँ पर टर्मरिक पाउडर, मतलब कि हल्दी पाउडर हाफ टी स्पून जाएगी। और यहाँ पे अब हम ऐड कर देंगे गरम मसाला पाउडर, जो कि होममेड गरम मसाला पाउडर है, वन टीस्पून मैं ऐड कर दूँगी। देखिए भर के ऐड कर देना है। और बस इतने मसाले काफ़ी है, इतने इंग्रेडिएंट्स ही घर में जो अवेलेबल होते हैं ना, थोड़ा सा मैंने और, और ऐड कर दिया है, मतलब कि गरम मसाला, क्योंकि मैं यहाँ पे स्पाइसी करी बना रही हूँ आज, थोड़ा सी स्पाइसी बनेगी। आप चाहे तो मसालों को एडजस्ट कर सकते हैं। हरी मिर्च की, मतलब जो हरी मिर्च हम, हरी मिर्च सॉरी हरी मिर्च भी आप डाल सकते हो, हरी मिर्च की पेस्ट अगर डालना चाहते हो तो, या तो लाल मिर्च की क्वांटिटी भी आप बढ़ा भी सकते हैं, घटा भी सकते हैं। जितने भी इंग्रेडिएंट्स हैं सबको chicken के साथ हम अच्छे से भून लेंगे, जितने भी मसाले हमने डाले हैं। तो सबसे पहले स्पून से हम मिक्स कर लेंगे, उसके बाद हम भूनने भूनेंगे इसे देखिए इस तरीके से। और जैसे जैसे ये भूनेंगे ना, वैसे जैसे इसमें से ऑयल रिलीज़ होना स्टार्ट हो जाएगा, क्योंकि जो chicken है ना, ये skin wali chicken है, इसमें से ऑयल रिलीज़ होना स्टार्ट होता है जितना ये कुक करोगे उतना। तो इसे मैं पकाऊंगी पाँच से दस मिनट तक लो फ्लेम पर। तो देखिए फ्रेंड्स, पाँच मिनट सबसे पहले मैंने इसे कुक किया है। इसके बाद एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स हमें डालना है, जो कि है फ्राई ऑनियन। तो जो प्याज होती है इसे मैंने फ्राई कर लिया था। बिरिस्ता जो होता है ना प्याज का फ्राई अनियन, वो मैं ऐड कर रही हूँ इसमें एक कप भर के, मतलब कि तीन से चार प्याज को मैंने फ्राई कर लिया था हल्का गोल्डन कलर आने तक। उसके बाद फ्रिज में रखना है तो बहुत ही अच्छे से क्रिस्पी हो जाती है प्याज। तो इस तरीके से हम हाथों से क्रश करके डालेंगे। हाथों से मसल के डालोगे ना तो ये सॉफ्ट मतलब इसकी पाउडर बन जाएगी। दरदरा ही रखना है, ज़्यादा पाउडर मतलब आप मिक्सी में भी पीस सकते हो, लेकिन इस तरीके से डाला जाता है तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है और इसकी ग्रेवी है ना ठीक बनेगी। तो देखिए प्याज डालने के बाद इसे हम मिक्स कर लेंगे फिर से एक बार chicken को। और ये chicken इतनी ज़्यादा टेस्टी बनती है ना, इंस्टेंट बनती है, बिल्कुल भी समय नहीं लगता है। देखिए मैं कितने फटाफट मतलब मसाले डालते जा रही हूँ और आप लोगों को बताते जा रही हूँ। इसके लिए वीडियो को पूरा देखना है बिना स्किप किए तो ही समझ में आएगा, क्योंकि एक एक चीज़ मैं डालते जा रही हूँ, कुछ स्किप हो जाएगा तो फिर टेस्ट वो नहीं आएगा। इसके लिए पूरा देखना है वीडियो को। मैंने मिक्स कर लिया है प्याज को भी सब मसालों के और chicken के साथ। अब ये बहुत ही ज़्यादा थिक हो रहा है तो हमें इसे और कुक भी करना है। ये सेवेंटी परसेंट कुक हो चुका है ऑलमोस्ट। इसमें पानी हम ऐड कर देंगे क्योंकि हमें करी बनानी है। तो यहाँ पे मैं दो ग्लास के करीब पानी इसमें ऐड कर दूँगी। आपको जितनी थिक रखना है, मतलब जो मसाला चाहिए तो आप एक गिलास ही पानी डाल सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे दो ग्लास पानी डालूँगी। एक गिलास मैंने डाला है, बाद में एक गिलास डाल दूँगी। देखिए मिक्स कर लेंगे हम फिर से एक बार और फिर से पकाएंगे इसे। अब थोड़ा सा पानी और डालकर ना एक गिलास के करीब मैं इसे कवर करके छोड़ दूँगी पाँच मिनट तक लो फ्लेम पर। पाँच मिनट पर कंप्लीट हो चुके लो फ्लेम पर मैंने इसे कुक किया है। आप देख सकते हैं इसमें से ऑयल भी रिलीज़ हो रहा है, मतलब कि निशानी होती है कि chicken और मसाला बहुत ही अच्छे से कुक हो चुका है और ये chicken भी बहुत ही अच्छे से गल चुकी है। एक फुल chicken मैंने यहाँ पर लिया है। तो देखिए ये इस तरीके से ये मतलब थोड़ी बड़ी साइज़ की chicken है, तो लेग मैंने हटा दिया था एक, और ये पूरी chicken है वन के जी की है। तो वो मैंने बताया है मसाला आप लोगों को, आप एडजस्ट कर सकते हैं जितनी क्वांटिटी में बनाना है उतना। अब एंड में हम इसमें ऐड कर देंगे कुछ कोरिएंडर लीव्स, मतलब कि फ्रेश हरे धनिया के पत्तों को वॉश करके कट करके ऐड कर देना है, बहुत ही अच्छा फ्लेवर देता है ये। और यहाँ पे इंस्टेंट हमारी chicken curry जो कि skin wali chicken है बनके रेडी हो चुकी है। तो आप लोग भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और नॉर्मल जो skin वाली नहीं है तो आप सेम यही मसाले यूज़ करके नॉर्मल chicken जो मिलती है वो भी आप ट्राई कर सकते हो, बहुत ही अच्छा टेस्ट देगी। Village style chicken curry हमने बनाई है। तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। चाहे पर नया पहली बार मेरा वीडियो वॉच करते हो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई और आसान से रेसिपी के साथ। तब तक दुआ में याद रखना। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर, बाय बाय।